प्रिय दोस्तों नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे E Ko ई kab padhte hai। देखिए, यदि किसी शब्द में ई आया हो, आपके सामने कोई शब्द है और हम कह रहे हैं कि यदि किसी शब्द में ई आया हो तो इस शब्द में ई आया है। यदि किसी शब्द में ई आया हो और एक अक्षर को छोड़ने के बाद फिर से ई हो, फिर से ई हो, तो वहाँ पर इस वाले ई का उच्चारण ई की तरह होगा। एक बार फिर से, यदि किसी शब्द में ई आया हो, उसके तुरंत बाद वाले अक्षर को छोड़ने के बाद फिर से ई आया हो, तो वहाँ पर इस वाले ई का उच्चारण ई की तरह होगा। अब ध्यान दीजिए, सी को यहाँ पर हम सौ पढ़ेंगे और हमने कहा इस ई का उच्चारण ई की तरह होगा, तो सौ में ई की मात्रा डाल देंगे, सी हो गया। बचा डी, डी को हम ड पढ़ते हैं, तो इसका उच्चारण होगा सिड। एक बार इस नियम को फिर से देखिए, यदि किसी शब्द में ई आया हो और उसके बाद वाले एक अक्षर को छोड़ने के बाद फिर से ई आया हो, तो इस वाले ई का उच्चारण ई की तरह होगा। उदाहरण के लिए आपके सामने है सिड। एक बार इसकी परिभाषा भी देख लीजिए। देखिए, यदि ई के बाद एक अक्षर छोड़कर फिर से ई आता है तो E Ko ई पढ़ते हैं। देखिए, ई के बाद ई के इस वाले ई के बाद एक अक्षर छोड़कर, ये वाला अक्षर छोड़कर फिर से फिर से ई आता है, तो इसका उच्चारण, इस वाले ई का उच्चारण ई की तरह होगा। जैसे कि आपको बताया गया था कि सी को सौ पढ़ेंगे, E को सौ के में ई की मात्रा डालेंगे और यह होगा सी, और डी को ड पढ़ते हैं तो इसका उच्चारण होगा सीड। इस वीडियो में इतना ही। Thank you, have nice day.